नमस्कार, स्वागत है आपका UAE Khabar पर। चलिए शुरू करते हैं आज की ताजा बुलेटिन। सबसे पहले हम आज के हाइलाइट्स को जानेंगे, फिर खबरों को डिटेल में बताएंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक अरब टाइम्स ऐप को डाउनलोड नहीं किया है तो फटाफट कर लीजिए। बता दें, डाउनलोड करने के लिए आपको ज़्यादा कुछ नहीं करना है, जाना है प्ले स्टोर पर, सर्च करना है अरब टाइम्स ऐप, वहाँ पर आपको ऐप दिख जाएगा, आप उसे डाउनलोड कर सकते हो। सो डाउनलोड now. Run 2024 में शेख हमदान ने तोड़ा रिकॉर्ड। दुबई में सड़क हादसा, ड्राइवरों को देना होगा कुछ बातों पर ध्यान। यूएई में इजराइल के नागरिक की हत्या, क्या माफ करेंगे बेंजामिन? दुबई ने निजी स्कूलों के लिए छुट्टियों की की है घोषणा। दुबई से शव लाने के लिए नए नियम जारी। IPL Auction के लिए सऊदी अरब पहुंची प्रीति जिंटा, फैन से मांगी हेल्प। और आखिर में जानेंगे क्या है आज के रियाल रेट्स, क्या है आज के गोल्ड रेट्स और क्या है आज के दरहम रेट्स। तो चलिए खबरों को विस्तार में बताते हैं। तो Run 2024 में शेख हमदान ने तोड़ दिया है रिकॉर्ड। दुबई के crown prince Sheikh Hamdan bin Mohammed ने रविवार 26 नवंबर को दुनिया की सबसे बड़ी free fun run Dubai run के सिक्स्थ एडिशन में हजारों फिटनेस के लिए एक्साइटेड लोगों का नेतृत्व किया। यह दौड़ सुबह साढ़े छह बजे से शुरू हुई, जिसमें सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए भविष्य की टेस्ला ट्रक सहित पुलिस वाहन मौजूद थे। पैराग्लाइडर शेख जायद रोड के ऊपर से उड़ते दिखे, जिसमें आसमान में रंग भर गया था, जिसकी वजह से घोड़ों पर सवार पुलिस और सुरक्षा कर्मियों ने सुचारू प्रवाह के लिए सड़कों को साफ किया ताकि कोई भी ट्रैफिक ना लगे। लोगों ने खुशी मनाई जब उन्होंने अपने फिटनेस आइडल शेख हमदान को एक बार फिर से धावकों के साथ शामिल होते देखा। इनके उत्साह को देखते हुए शेख हमदान ने कुछ लोगों से हाथ भी मिलाया और काफ़ी ज़्यादा वो खुश हुए। प्रतिभागियों के पास खुद को चुनौती देने के लिए 10 किलोमीटर का रास्ता या अधिक आरामदायक 5 किलोमीटर का रास्ता चुनने का ऑप्शन मिला था। 5 किलोमीटर का रास्ता म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर के पास से शुरू था, बुर्ज खलीफा और दुबई ओपेरा से होते हुए दुबई मॉल में समाप्त होता था। 10 किलोमीटर का जो रास्ता था वो म्यूजियम ऑफ द फ्यूचर के पास से शुरू हुआ, शेख जायद रोड से होते हुए दुबई कनाल ब्रिज को पार करता हुआ डीआईएफसी के गेट बिल्डिंग में वापस आता है। दुबई रन 30 दिवसीय दुबई फिटनेस चैलेंज 2024 का समापन है। 2023 में 2,26,000 से अधिक धावक, जॉगर्स, व्हीलचेयर यूजर्स और वॉकर्स ने इस आयोजन में भाग लिया था। दुबई में सड़क हादसा, ड्राइवर्स को कुछ बातों का रखना होगा ध्यान। दुबई पुलिस ने अल्जीरिया स्ट्रीट पर ट्रैफिक जाम और दुर्घटना की सूचना दी है। जो लोग इस रास्ते से गुजरने वाले हैं उन्हें सावधानी बरतने और ऑप्शनल रास्तों को चुनने के लिए सलाह दी गई है। अल्जीरिया स्ट्रीट पर एक हादसा हुआ जिसके कारण ट्रैफिक जो है वो काफ़ी धीमा हो गया। प्राधिकरण ने अपटाउन मिडिर्फ चौराहे के बाद मिडिर्फ ब्रिज की ओर जाने वाले अल्जीरिया स्ट्रीट पर यातायात जाम की स्थिति के बारे में ड्राइवरों को सचेत करने के लिए एक्स का सहारा लिया और उस पर लिखा।
यूएई में इजराइल के नागरिक की की गई है हत्या, क्या माफ कर पाएंगे बेंजामिन? संयुक्त अरब अमीरात में कुछ ऐसा हुआ है जिसे सुनने के बाद अरब देश टेंशन में आ गए हैं। संयुक्त अरब अमीरात में एक इजरायली नागरिक की हत्या कर दी गई है। यूएई के अधिकारियों ने एक इजरायली रब्बी की मौत के सिलसिले में तीन लोगों को गिरफ्तार भी कर लिया है। इजरायल के अनुसार यह हत्या यहूदी विरोधी आतंकवादी कृत्य के हिस्से के तौर पर की गई थी। मामले में बताया जा रहा है कि ज्वी कोगन मोल्दोवन की नागरिकता भी रखते थे और हसीदिक यहूदियों के धार्मिक आंदोलन के साथ साथ चबाड के प्रतिनिधि भी थे, जिनके कई देशों में समुदाय, आराधना स्थल और अन्य संस्थाएं भी थी। असल में जवी कोगन दोपहर से ही लापता हो गए थे। चबाड की आधिकारिक वेबसाइट का कहना है कि उन्हें दुबई से अगवा किया गया था। रविवार को यूएई के आंतरिक मंत्रालय ने पुष्टि की है कि उन्हें कोगन का शव मिला और उनकी मौत के सिलसिले में तीन लोगों को गिरफ्तार भी किया गया है। इसने संदिग्धों की पहचान की पुष्टि नहीं की, लेकिन कहा कि इसने आवश्यक कानूनी प्रक्रियाएं शुरू कर दी गई हैं और अपनी जांच पूरी होने के बाद अधिक डिटेल जारी की जाएगी। इससे पहले रविवार को इजरायल के प्रधानमंत्री बेंजामिन नेतन्याहू ने कसम खाई कि इजरायल कोगन के हत्यारों और उन्हें न्याय के कटघरे में लाने के लिए अपने पास मौजूद सभी समाधानों का इस्तेमाल करने वाला है। दुबई के प्राइवेट स्कूल के लिए छुट्टियों की की गई है घोषणा। दुबई में सभी प्राइवेट स्कूल, विश्वविद्यालय और नर्सरी स्कूल्स यूएई के तिरपनवें राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर बंद रहने वाले हैं। बता दें कि इस राष्ट्रीय दिवस को यूएई में ईद अल इतिहाद के नाम से भी जाना जाता है। इसे मनाने के लिए दो दिनों की छुट्टी दी गई है। स्कूलों में ज्ञान और मानव विकास प्राधिकरण ने घोषणा की है कि सभी शैक्षणिक संस्थान सोमवार दो दिसंबर और मंगलवार तीन दिसंबर को बंद रहने वाले हैं। रेगुलर क्लासेस बुधवार चार दिसंबर से वापस से शुरू हो जाएंगे। इससे पहले सार्वजनिक और निजी क्षेत्र के कर्मचारियों को दो और तीन दिसंबर के लिए पेड हॉलीडे दिया गया है, इसकी भी घोषणा की गई थी। इसका मतलब है कि छात्रों और कर्मचारियों के पास शनिवार से मंगलवार तक चार दिन का वीकेंड होगा। ईद अल एतिहाद हर साल दो दिसंबर को उन्नीस सौ इकहत्तर में संयुक्त अरब अमीरात की स्थापना के उपलक्ष्य में अपना राष्ट्रीय दिवस मनाता है। हर साल देश इस मौके पर मनाने के लिए राष्ट्रव्यापी कार्यक्रम भी आयोजित कराता है, जिसमें आतिशबाजी देखने को मिलती है, ऑटोमोबाइल परेड दिखता है, एयर शो और अधिकांश स्थानों पर यूएई का झंडा भी फहराया जाता है। दुबई में शव लाने के लिए जो नियम है उसमें चेंजेस किए गए हैं। दुबई में भारतीय महावाणिज्यिक दूतावास ने मृत भारतीय प्रवासियों के पार्थिव शरीर को वापस लाने के लिए नए नियम जारी किए हैं। यह इसलिए किया गया क्योंकि एजेंट मृतक के परिवारों से अधिक राशि वसूल लेते थे, उनसे पैसा ठगते थे इस काम को कराने के लिए। अपने हालिया परामर्श में वाणिज्यिक दूतावास ने खुलासा किया है कि उसे ऐसे कई मामले मिले हैं जहां एजेंटों ने पार्थिव शरीर को वापस लाने के लिए मृतक प्रवासियों के परिवारों का शोषण किया है।
उनसे अधिक पैसे की मांग की है और उन्हें ठगा है। वाणिज्यिक दूतावास ने कहा कि हम प्रवासी भारतीयों से रिक्वेस्ट करते हैं कि धोखेबाज एजेंटों से सावधान रहें जो वाणिज्यिक दूतावास द्वारा स्वीकृत दरें हैं उसके बजाय ज़्यादा पैसे वसूलते हैं। ऐसे ठगों से आपको बचकर रहना है। बयान में कहा गया है कि वाणिज्यिक दूतावास शोक में डूबी परिवारों और मृतक व्यक्ति के तत्काल परिवार के सदस्यों के अधिकृत व्यक्तियों तक पहुंच प्रदान करती है और सुविधा प्रदान करने के लिए पूरी तरह से प्रतिबद्ध है। वाणिज्यिक दूतावास ने अमीरात भर में सामुदायिक संघों के एक पैनल के साथ साझेदारी भी की है ताकि चुनौतीपूर्ण समय के दौरान परिवारों को बिना किसी सेवा शुल्क के अतिरिक्त सहायता मिल सके। इसने परिवारों से तत्काल मार्गदर्शन और सुविधा के लिए वाणिज्यिक दूतावास की 24/7 हेल्पलाइन नंबर 0507347676 पर या फिर 80046342 पर संपर्क करने का आग्रह भी किया है। IPL Auction के लिए सऊदी अरब पहुंची प्रीति जिंटा, अपने फैन से मांगी हेल्प। पंजाब किंग्स 11 की मालकिन और अभिनेत्री प्रीति जिंटा आईपीएल टीम के ऑक्शन के लिए सऊदी अरब के जिद्दा पहुंच चुकी हैं। अभिनेत्री ने सोशल मीडिया पर एक पोस्ट शेयर कर फैंस से टीम के लिए सुझाव मांगे हैं। Instagram पर एक वीडियो पोस्ट कर अभिनेत्री ने कैप्शन में लिखा है कि मेरा डिजिटल डिटॉक्स पूरा हो गया है, आईपीएल नीलामी के लिए सऊदी अरब के जिद्दा में हूँ। कुछ अद्भुत नए ऐलान के लिए आप लोग नज़र रखें। तब तक हमारी नई टीम के लिए आप सभी के सुझावों का स्वागत है। कैप्शन के साथ अभिनेत्री ने हैशटैग लगाते हुए लिखा कि टिंग IPL Auction 2025 पंजाब किंग्स 11। चलिए आखिर में अब बताते हैं क्या है आज के रियाल रेट्स, क्या है आज के गोल्ड रेट्स और क्या है आज के दिरहम रेट। शुरू करेंगे रियाल रेट से। तो बता दें आज एक सऊदी रियाल में बाईस दशमलव चार चार रुपया है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव चार नौ रुपया था। वहीं आज एक सऊदी रियाल में पैंतीस दशमलव सात छः नेपाली रुपीस हैं, जो कि पिछले दिन पैंतीस दशमलव नौ छः नेपाली रुपीस थे। वहीं आज एक सऊदी रियाल में इकतीस दशमलव छः चार बांग्लादेशी टका आपको मिल रहा है, जो कि पिछले दिन इकतीस दशमलव आठ एक बांग्लादेशी टका मिल रहा था। वहीं आज एक सऊदी रियाल में आपको तिहत्तर दशमलव नौ नौ पाकिस्तानी करेंसी मिल जाते हैं, जो कि पिछले दिन तिहत्तर दशमलव नौ नौ पाकिस्तानी करेंसी ही थे, यानी बिल्कुल सेम। वहीं आज एक सऊदी रियाल में आपको बाईस दशमलव चार सात भूटानी करेंसी मिल रही है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव चार सात भूटानी करेंसी ही थी। चलिए बता दें हैं कि आज के गोल्ड के रेट क्या हैं। तो बता दें दुबई में आज अठारह कैरेट सोने का दाम दो सौ पैंतालीस दिरहम प्रति ग्राम है, जो कि पिछले दिन दो सौ उनचास दशमलव पाँच जीरो दिरहम प्रति ग्राम थी। यानी कि आज के गोल्ड के रेट की अठारह कैरेट की भारतीय मुद्रा में कीमत पाँच हजार छह सौ चौबीस है। वहीं बाईस कैरेट गोल्ड का दाम दो सौ निन्यानवे दशमलव पाँच जीरो दिरहम प्रति ग्राम है, जो कि भारतीय मुद्रा में छह हजार आठ सौ पिछहत्तर के होते हैं, जो कि पिछले दिन तीन सौ पाँच दिरहम प्रति ग्राम था। वहीं दुबई में चौबीस कैरेट सोने का दाम तीन सौ तेईस दशमलव पाँच जीरो दिरहम प्रति ग्राम है, जो कि पिछले दिन तीन सौ उनतीस दशमलव दो पाँच दिरहम प्रति ग्राम थे। वहीं आज के चौबीस कैरेट सोने के दाम के भारतीय मुद्रा की बात करें तो ये आज सात हजार चार सौ पच्चीस की है।
क्या है आज के दिरहम रेट्स? तो बता दें, आज एक यूएई दिरहम में आपको बाईस दशमलव नौ चार रुपया मिल रहा है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव नौ नौ रुपया था। वहीं आज एक यूएई दिरहम में आपको छत्तीस दशमलव पाँच पाँच नेपाली रुपीस मिल रहे हैं, जो कि पिछले दिन छत्तीस दशमलव सात पाँच नेपाली रुपीस थे। वहीं आज एक यूएई दिरहम में आपको बत्तीस दशमलव तीन चार बांग्लादेशी टका मिल जाएगा, जो कि पिछले दिन बत्तीस दशमलव पाँच दो बांग्लादेशी टका था। वहीं आज एक यूएई दिरहम में आपको पचहत्तर दशमलव छः तीन पाकिस्तानी करेंसी मिल रहे हैं, जो कि पिछले दिन पचहत्तर दशमलव छः तीन पाकिस्तानी करेंसी थे। वहीं आज एक यूएई दिरहम में बाईस दशमलव नौ सात भूटानी करेंसी आपको मिल रहा है, जो कि पिछले दिन बाईस दशमलव नौ सात भूटानी करेंसी थे। तो ये थी आज की ताज़ा बुलेटिन। ऐसे ही ताज़ा अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल पर।